अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो हम Components of Children Literature पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Plot. हम ये देखेंगे कि कहानी के अंदर Plot कैसे आता है और Plot के क्या मायने होते हैं। सो, शुरू करते हैं। What is a plot? Plot क्या होता है? Plot वो एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है और सीक्वेंसेस और सीरीज ऑफ इवेंट होते हैं जिसके अंदर हीरो अपना टास्क पूरा कर रहा होता है या मेन कैरेक्टर जो होता है वो एक सीन से दूसरे सीन के अंदर एंटर हो रहा होता है। तो हम वो जो सीक्वेंसेस होते हैं, वो जो इवेंट होता है, वो जो सिनेरियो होता है, हम उसको लिटरेरी टर्म में प्लॉट्स कहते हैं। हमारे पास जो फिक्शन की कहानियाँ मौजूद हैं उसके अंदर हमें Plot की मल्टीपल शेप्स और फॉर्म्स मिलती हैं जो बेसिकली चार हैं। Plot कैसे डेवलप होता है? जब हमारे मेन कैरेक्टर का कॉन्फ्लिक्ट हो जाए बाकी कैरेक्टर्स के साथ। इसका मतलब है conflict itself it's a important element of a plot. Otherwise उसका अपने ही साथ, अपने ही आइडियाज़ और अपनी ही वैल्यूज़ के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तब Plot डेवलप्स होते हैं। Conflict between character and nature, कोई नेचर और उस कैरेक्टर के दरमियान कोई कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो जाए प्लॉट्स में और इवेंट्स में और सीन में जिसमें हम एक्शन को डिटर्मिन करते हैं, या उस कैरेक्टर का किसी सोसाइटी के कैरेक्टर के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो जाए। तो जब हमारे सामने Plot आते हैं तो उसके अंदर कुछ यूनिवर्सल स्ट्रक्चर्स होते हैं जो आपको हर कहानी के Plot में मिलेंगे। सबसे पहला इंट्रोडक्शन और एक्सपोजिशन। जब भी हम कहानी शुरू करते हैं और Plot आने लगता है, कोई इवेंट या एक्शन आने लगता है, उससे पहले जो की डिटेल्स होती हैं जिसकी समझना आपके लिए ज़रूरी है ताकि आप उस इवेंट को समझ सकें और आप उस एक्शन को समझ सकें, उसको हम इंट्रोडक्शन कहते हैं, उसको हम एक्सपोजिशन कहते हैं। डेफिनेटली इसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट है तो इसके अंदर कॉम्प्लिकेशन का होना ज़रूरी है। जैसे जैसे प्रॉब्लम जो है वो आगे चलती जाती है और हीरो जो है उस प्रॉब्लम में फंसता चला जाता है और उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करता है, तो एक कॉम्प्लिकेशन, एक कॉम्प्लिकेटेड सिनेरियो इवेंट ज़रूर आता है जहाँ पता चलता है कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना कोई इतना आसान काम नहीं है। आ, अगला इंपॉर्टेंट फीचर जो है वो है राइजिंग एक्शन। सो जैसे जैसे आ, हीरो आ, अपने गोल की तरफ आगे चलता चला जाता है, आ, उसके एक्शन जो है वो इंट्रिकेट होते चले जाते हैं, मुश्किल होते चले जाते हैं, कॉम्प्लेक्स होते चले जाते हैं। फिर डेफिनेटली लाइक मूवीज़, हमारी स्टोरीज़ के अंदर भी एक क्लाइमेक्स आता है जिसके अंदर एक टेंशन जो है वो रेज होती है और ऐसे लगता है कि जो प्रॉब्लम वो सॉल्व करने जा रहा है अब वो प्रॉब्लम पता नहीं उससे सॉल्व होगी या नहीं होगी। और फिर फॉलिंग एक्शन जो है it is another feature of a plot जिसके अंदर हीरो वो काम कर लेता है और करने के बाद आ, वो क्या करता है, क्या वो अपने मुल्क वापस चला जाता है, क्या वो एक नया इंसान बन के उभरता है, वो क्या नई चीज़ें सीखता है, वो तमाम चीज़ें जो है फॉलिंग एक्शन का हिस्सा होती हैं। हमारे पास कुछ कहानियों के अंदर रिकरिंग प्लॉट्स भी होते हैं।
रिकरिंग Plot जो होते हैं वो कुछ ऐसे प्लॉट्स होते हैं जो बार बार आ रहे होते हैं, और अगर हम उन तमाम प्लॉट्स को ग्रुप अप कर दें तो हमें पता चलेगा कि ये बुनियादी तौर पे बार बार Plot इसलिए दिखाए जा रहे हैं या आपको कहानी में दिए जा रहे हैं ताकि उनका एक साइकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस हो, इफ़ेक्ट हो आपके ऊपर, और आप उसको पढ़ते हुए एक ह्यूमन ड्रामा को कॉम्प्रिहेंस कर सकें और उसको इंजॉय कर सकें। सो रिकरिंग Plot के अंदर हमारे पास आती है आपकी इनिशिएटिव स्टोरीज़। इनिशिएटिव स्टोरीज़ के अंदर by all mean hero initiative लेता है किसी एक्शन को करने के लिए, किसी मसले को हल करने के लिए वो आगे बढ़ता है, वॉलंटियर करता है। सो रिकरिंग Plot में आ, आपकी इनिशिएटिव स्टोरीज़ के अंदर ऐसे भी कैरेक्टर्स जो हैं वो मौजूद होते हैं। द जर्नी, द जर्नी के अंदर भी रिकरिंग प्लॉट्स बार बार आते हैं और बार बार वो आपको माजी, मुस्तकबिल, हाल को कंबाइन करने की कोशिश करते हैं, कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। जर्नी को एज अ मेटाफॉर इस्तेमाल किया गया है कि आप एक डिफ़िकल्ट एडवेंचर पे जा रहे हैं या आप कुछ चेंज चाहते हैं, उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये इसलिए भी इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि हम सारे लोग कहीं ना कहीं ट्रैवल करना चाहते हैं, चाहे हम हज करने जाना चाहते हों या हम कहीं पहाड़ों पे जाना चाहते हों या हमारे जहन में कोई आइडियल जगह होती है जहाँ हम देखना चाहते हैं। तो जो हमारी क्यूरोसिटी है, जर्नी उसको टैकल अप करता है और ऑथर जो होता है वो उसको लेके एक अपनी कहानी का Plot इंटरवीव करता है। जो थोड़े से बच्चे बड़े हो जाते हैं आ, उन बच्चों के लिए आपने देखा होगा, आपने भी पढ़ी होंगी, हमारे पास ऐसी भी स्टोरीज़ होती हैं जिनके अंदर एपिसोड्स होती हैं और वो नॉवेल्स जो होते हैं हम इंतज़ार करते हैं कि उसकी नेक्स्ट एपिसोड कब आएगी या नेक्स्ट सीरीज़ कब आएगी। आ, उसके अंदर भी प्लॉट्स जो हैं डेफिनेटली मौजूद होते हैं और पैटर्न में होते हैं और मल्टीपल होते हैं। लेयर्ड स्टोरी, सरफेस प्लॉट्स और अंडरलाइंग स्टोरीज़ वो होती हैं जिसके अंदर एक से ज़्यादा प्लॉट्स जो होते हैं मौजूद होते हैं और इवेंट्स मौजूद होते हैं। लेकिन वो इवेंट्स इस तरीके से आते हैं कि आपको पहले इवेंट को समझना ज़रूरी होता है ताकि आगे आने वाली सीरीज़ में जो इवेंट्स हैं वो आपको समझ आ सकें। वेरी सिंपल, जैसे हम मूवीज़ देखते हैं जिसकी सीरीज़ आ रही होती हैं आ, या हम कोई ड्रामा देख रहे होते हैं, तो सम टाइम इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि हम ड्रामे की पहली एपिसोड देखें और समझें कि वाक़या कहाँ हो रहा है, इवेंट कैसा है, उसकी प्रॉब्लम्स क्या है, ताकि हम आगे आने वाले इवेंट को समझ सकें।